कथायाह समयह अस्ति अध्य कथायाह शिर्शकह अस्ति दश महत्वम असी महत्वम असी एकदा दश बालिकह स्नानाई नदीम अगच्छन एकदा दश बालिकाह स्नानाई नदीम अगच्छन ते नदी जले वहू देरम स्नानम अकुर्वन ते नदी जले वहू देरम चिरकालम स्नानम अकुर्वन स्नानम अकुर्वन ततह ते तीर्वापारम गटाहा ते तीर्वापारम गटाहा तदा तेशाम नाय कहा अप्रिच्छत तदा तेशाम नाय कहा अप्रिच्छत किम अपी सर्वे बालकाह नदीम उत्तीर्णा कदा कश्चिन बालकाह अगणयत कथम सप्त अष्टव नव इत्ती कथम सह स्वयम ना अगणयत सह स्वयम ना अगणयत अतह सह अवदत नव बालकाह अतह सह अवदत नव बालकाह दशम ना अस्ती नव बालकाह संती दशम ना अस्ती सह अपरह अपी बालकाह पुनह अन्यान्य बालकान अगणयत अपरह अपी बालकाह पुनह अन्यान्य बालकान अगणयत तदा अपी नव एव आसित तदा अपी नव एव आसन अतह ते निश्चयम अकुर्वन यत दश्मह नद्याम मगनह दशाम नद्याम मगनह ते दुखिताह तूष्णीम अतिष्ठन तदा कष्चित पथिकह तत्र आगच्छत सह तान बालकान दुखितान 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 युश्माकं दुखस्य किम कारणं। आपके दुख का कारण क्या है। बाल काह युश्माकं दुखस्य कारणं किम। बालकान नायकह अकथयत वयम दश बालकह सनातुम आगताह। इदानीम नव एवस्मः। एकह बालकाह नद्याम मगनम इति। पथि कह तान अगणयत। पथि कह तान अगणयत। तत्र दश बालकह एव आसन। सह नायकम आधिशत। त्वम बालकान गणयत। सहतू नव बालकान एव अगणयत। तदा पथि कह आवदत। केम। दश मह त्वम असी एति। कत शुत्वा प्रह्रिष्टा भूत्वा सर्वे ग्रिहं अगच्छन। यदा कदा काचित घटना बहु उत्तमाम शिक्षाम ददाती। इवमेव एशा कथा उपनिशदा नाम एकम रहस्यम प्रकटित वती। रहस्यम अस्ती यत वयमस्मासु इस्तितस्य ब्रह्म तत्वस्य अनुभवं न कुर्महा। अनुभव रहस्यम अनुभव एकम रहस्यम जहाँ